Hello everyone, welcome back to my channel Mummas and Babies. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा टॉपिक जो कि अक्सर छोटे बच्चों को बहुत परेशान करता है। जी हाँ फ्रेंड्स, सर्दी खांसी और जुकाम छोटे बच्चों को इतना ज़्यादा हो जाता है और इतना फ्रिक्वेंट हो जाता है कि अक्सर हम सोचते हैं कि इनको कहाँ तक मेडिसिन्स दिलाएं, और हम कोशिश यही करते हैं, बच्चा इतना छोटा होता है कि उसको मेडिसिन्स भी नहीं दिला सकते, यानी कि दवाइयाँ भी नहीं ले सकते, तो हम अक्सर घरेलू नुस्खे इसके लिए अपनाते हैं और उसी को लेकर मैं आज ये वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी पाँच से छः ऐसे घरेलू नुस्खे यानी कि होम रेमेडीज़ जो कि आप बच्चे को घर पे ही करके यूज़ करके इनका आप बच्चे को आसानी से क्योर कर सकते हैं और उसके खांसी जुकाम को पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो एंड तक देखिएगा। इसमें मैं कुछ एक ऐसी चीज़ें बताऊंगी कि अगर आपका छोटा बच्चा है, एक साल से छोटा बच्चा है या तीन महीने का, चार महीने का या आठ महीने का, जितना भी है, आप उस बच्चे के लिए ये होम रेमेडीज़ यूज़ करेंगी तो बच्चे को रिलीफ ज़रूर मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी लेकिन बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो एंड तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के बहुत सारे बेबी केयर टिप्स के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिएगा, जिससे कि मैं आपको मेरे आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली रेमेडी है वो है सरसों के तेल की। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने पिछले दो वीडियोस में भी तेलों के बारे में बताया है और ये भी बताया था कि विंटर्स में सर्दी खांसी में बच्चे को कौन सा तेल सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि सरसों का तेल हमें लेना है अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी हो गई है, और एक चुटकी भर हमें लेना है अजवाइन। तो फ्रेंड्स, हमको तेल को हल्का सा गुनगुना कर लेना है गैस पे, और जैसे ही हमारा तेल थोड़ा गर्म होने लगे हमें उसमें चुटकी भर अजवाइन डाल देनी है। इसके बाद हमें लहसुन की दो से तीन कलियां लेनी है और उन कलियों को अच्छे से कूट के, छील के, कूट के और फिर हमें तेल में डाल देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से जब आपका लहसुन इसमें काफ़ी हद तक भुन जाए, यानी कि लहसुन थोड़ा सा जला जला सा हो जाए और आपकी अजवाइन अच्छे से भुन जाए, उसके बाद आपको गैस को बंद कर देना है और इस तेल को ठंडा करके एक बॉटल में भर लेना है। और इसके बाद इस तेल से आप बच्चे की मसाज करेंगे, यानी कि उसकी हथेलियों पे, उसकी अगर छाती में कफ जमा हुआ है और कड़कड़ की आवाज़ आ रही है, बच्चा दूध पी रहा है, तो आसानी से इस तेल से ये प्रॉब्लम बच्चे की खांसी जुकाम की सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर मैं दूसरी रेमेडी की बात करूँ तो वो है अदरक वाली। फ्रेंड्स, अदरक भी बच्चों के खांसी जुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है। कई बार बच्चों के गले में बलगम जम जाता है, यानी कि कफ जम जाता है, बच्चे की छाती में कफ जम जाता है। जब बच्चा दूध पीता है तो एकदम से खड़खड़ की आवाज़ आती है, बच्चा सोता है तो उसकी सांसों में भी एक अजीब सी आवाज़ आती है, बच्चा फीड तो कर ही नहीं पाता है।
ऐसे में हमें जो रेमेडी लेनी है यूज़, वो है अदरक वाली। फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले क्या लेना है, अदरक लेना है और अदरक के अदरक को कूट के थोड़ा सा इसका जूस निकाल लेना है। अगर आपके बच्चे के काफ़ी कफ जमा हो गया है या बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो आपको इस अदरक का थोड़ा सा रस निकाल लेना है, इसको अच्छे से कूट के। इसके बाद हमें फ्रेंड्स जो दूसरी चीज़ इसमें यूज़ करनी है वो है हनी, यानी कि शहद। फ्रेंड्स, आपको अदरक को कूटने के बाद, इसका रस निकालने के बाद थोड़ा सा आपको इसमें शहद ले लेना है, यानी कि शहद आपको दो भाग लेना है तो अदरक का आपको एक भाग ही लेना है, क्योंकि अदरक बहुत कड़वी होती है तो छोटा बच्चा, जितना छोटा बच्चा होगा उतना ही इसको आपको बच्चे को इस रेमेडी को देने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। इसलिए आप अदरक एक अदरक लें आधा चम्मच, तो आपको शहद लेना पड़ेगा एक चम्मच, तो आप अपने बच्चे की एज के अनुसार कस्टमाइज़ कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स आपको तीसरी चीज़ जो लेनी है वो है तुलसी। तो फ्रेंड्स तुलसी की कुछ एक पत्तियाँ लेनी है और उनका भी आपको रस निकाल लेना है। अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत कम मात्रा में लेनी है, यानी कि दो तीन ड्रॉप आपको अदरक का जूस लेना है, पाँच छः ड्रॉप आपको हनी की ड्रॉप लेनी है और दो तीन ड्रॉप ही आपको लेनी है तुलसी। फ्रेंड्स इसके बाद आपको इन तीनों चीज़ों का जूस एक साथ मिला लेना है और बच्चे को चटा देना है। तो फ्रेंड्स आपको बच्चे को अगर आप चटाएंगे तो बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, तो आप इसको स्पून से भी दे सकते हैं, यानी कि चम्मच से भी दे सकती हैं। लेकिन ये बच्चे की खांसी जुकाम में, स्पेशली खांसी में तो ये दवाई बहुत ही हेल्पफुल होती है। आप ये छोटे बच्चे के नहीं बल्कि बड़े बच्चे के लिए भी आप, या आप खुद भी अगर खांसी में ये वाली रेमेडी लेती हैं तो फ्रेंड्स ये छोटे से लेकर बड़े के लिए बहुत ही कारगर होती है। इसके अलावा आप तीसरी रेमेडी जो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, अगेन वो सरसों के तेल से ही मिलके बनी होती है। तो फ्रेंड्स आप बच्चे की मसाज कर रही हैं, बच्चे को खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा है तो आप सरसों के तेल में थोड़ा सा चुटकी भर काला नमक मिला लें और उसके बाद इस तेल को गुनगुना कर लें। और ये जो काला नमक होता है सरसों के तेल में मिलाकर बच्चे की मालिश करने पर बच्चे को खांसी जुकाम या उसके गले में जकड़न हो रही है, यानी कि छाती में कफ जम रहा है, तो उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। आप इस तेल को एक डब्बे में इस तरह से भर के रख सकती हैं और कई दिन तक आप इसको यूज़ कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हुई हमारी सरसों के तेल और काले नमक वाली रेमेडी। इसके अलावा फ्रेंड्स आपने बेबी रब का तो सुना ही होगा। आपके बच्चे को अगर बहुत ज़्यादा कोल्ड है, अगर विंटर्स वाले दिन है तो आप बेबी रब बच्चे के लगाएं। आप इसको बच्चे की नोज़ पे ना लगाएं, बल्कि इससे आप बच्चे की पीठ पे, छाती में और सोते टाइम बच्चे की हथेलियों पे भी मसाज दे सकती हैं। इसके अलावा बच्चे के तलवों में भी आप बेबी रब को लगा सकती हैं। फ्रेंड्स, आप इसको हल्का सा हाथों के बीच में रगड़ के और थोड़ा सा गरम गरम सा बच्चे को हथेलियों को से इसको आप लगाएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप बेबी रब को कई लोग सरसों के तेल के साथ भी लगाते हैं, तो आप इस तरह से सरसों के तेल को अच्छे से गुनगुना कर लें, उसके बाद बेबी रब हाथ में लगा लें और इससे भी आप बच्चे की मसाज कर सकती हैं। ये भी बच्चे के सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। और इससे बच्चे की आ, बस आप एक चीज़ ध्यान रखें, गर्मियों में आप बेबी रब या ये सारे नुस्खे फॉलो कर रही हैं तो बच्चे को डायरेक्ट एसी या कूलर में नहीं सुलाएं और पंखे के भी आप डायरेक्ट नीचे ना सुलाएं, थोड़ा सा साइड में बच्चे को सुलाएं। बाकी ये रेमेडीज़ आप गर्मियों में भी ट्राई कर सकती हैं और सर्दियों में भी बच्चे के खांसी जुकाम बुखार में, सॉरी खांसी जुकाम में और कफ में आप ट्राई कर सकती हैं। बेबी रब भी आप बच्चे को सर्दियों में भी लगा सकती हैं और गर्मियों में भी लगा सकती हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये रेमेडीज़ यूज़फुल लगी होंगी। इसके अलावा मैं और भी कई नुस्खे आपके साथ अगली वीडियो में लेके आने वाली हूँ। तो अगर आपके बच्चे को खांसी जुकाम है तो आप कोशिश कीजिए कि बच्चों को पहले आप होम रेमेडीज़ ही इस्तेमाल करें। इसके बाद अगर आपका बच्चा 10 से 15 दिन तक होम रेमेडीज़ से ठीक नहीं होता है तो उस केस में आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकती हैं। लेकिन आपको सबसे पहले कोशिश यही करनी चाहिए कि आपका छोटा बच्चा खांसी जुकाम के लिए दवाइयों के बजाय होम रेमेडीज़ से ही सही हो जाए। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं। बहुत जल्दी मिलती हूँ इसी तरह के नई वीडियो के साथ। Till then bye bye.